स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्टैटिक जीके में। आज हम फिर से बात करेंगे Ctet exam date 2020 की, क्योंकि आज बहुत बड़ी ऑफिशियल प्रूफ के साथ आपको मैं ये डेटा देने वाला हूं जो कि सीबीएसई ने आज जारी किया है। बहुत दिनों के बाद सीबीएसई की तरफ से कुछ ऑफिशियल कोई भी चीज आई है। जो मेरे रियल व्यूअर्स होंगे, मेरी वीडियो को रेगुलर देखते होंगे, उनको पता होगा मैं बिना किसी प्रूफ के, बिना किसी ऑफिशियल डेटा के आपके सामने कोई भी ऐसी वीडियो लेकर के नहीं आता हूं कि मैं बता दूं कि इस दिन आपका पेपर होगा। एक कभी भी मैंने एग्जैक्ट डेट की कोई बात नहीं की है। आज मैं आपको बता रहा हूं किस तरीके से सीबीएसई ने क्या चीज कहा है, उसी बिहाफ पे मैं आपको एक डेट हो सकता है कि मैं एनालाइज करके आपको बता सकता हूं। ठीक है, अब मैं स्टार्ट कर रहा हूं वीडियो को, और प्लीज सभी लोग सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा क्योंकि इतनी बड़ी न्यूज आपके लिए लेकर आया हूं। तो ये सीबीएसई की तरफ से जारी की गई न्यूज है। अब मैं बता रहा हूं आपको न्यूज कौन सी है। देखिए, यहां पर सीबीएसई हेडक्वार्टर की तरफ से एक ट्वीट किया गया है क्योंकि किसी लड़के ने एक चीज पूछी थी। यहां पर आप देखिए लिखा हुआ है, शिक्षा मंत्री जी निशंक जी, जब नीट और जेई परीक्षा हो रही है तो Ctet ki pariksha क्यों नहीं? दोनों परीक्षा ऑल इंडिया की हैं, जल्द से जल्द परीक्षा तिथि घोषित करो। और इस लड़के ने सीबीएसई इंडिया को टैग कर दिया था। इसका आंसर देते हुए सीबीएसई ने देखिए क्या जवाब यहां पर लिखा है। अभी कुछ देर पहले, दो घंटे पहले सीबीएसई ने यह चीज जारी की है। देखिए आज की ही ये ट्वीट है, किसी और की ट्वीट नहीं है। सीबीएसई ने देखिए क्या लिखा है, the next date of examination will be intimated when situation is more conducive for conduct of examination. For any update you may visit CTET official website that is ctet.nic.in। मतलब कि सीबीएसई के कहने का यह है कि आप अभी तक जो सिचुएशन है वो अंडर कंट्रोल नहीं है। बिल्कुल सही चीज यहां पर सीबीएसई ने कही है, क्योंकि मैं आपको बता दूं अभी कल की बात है, आप न्यूज को पढ़ेंगे वहां पर आप देखिए 75 टू 78 कोरोना केसेस एक दिन में निकल रहे हैं, है ना। आप देखिए सिचुएशन कितनी ज्यादा जो है और बद से बदतर होती चली जा रही है। इस केस में नीट के पेपर तो कराने ही नहीं चाहिए। अभी तो कोई फाइनल नहीं है कि पेपर होंगे भी कि नहीं होंगे, ठीक है, लेकिन हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं, अभी इसकी कोई इंफॉर्मेशन नहीं है इस तरीके से एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। तो ये भी चीज मैं आपको बता रहा हूं कि सीबीएसई ने यह भी साफ साफ यही देखिए कह दिया है कि अभी किसी भी तरह का कोई भी कंडक्ट ऑफ एग्जामिनेशन करने की हम तैयारी में नहीं है। मान लीजिए बहुत से ऐसे यूट्यूब चैनल हैं जो इस चीज को कह रहे हैं कि 27 सितंबर को आपका पेपर हो सकता है। मैं कह रहा हूं कि अगर एक बार आप सोच करके देखिए कि अगर 13 तारीख को नीट का पेपर हो जाता है तो क्या पॉसिबल है कि जो है इतनी जल्दी, वैसे तो 13 तारीख तक जो है 26 लाख स्टूडेंट पेपर दे रहे हैं जो है उसका नीट का और जो है जेई मेंस का मिला करके, ठीक है। लेकिन आप ये सोचो क्या सीबीएसई उसको हैंडल करा पाएगा कि जो है लगभग आपको पता होगा कि सीटेट का एग्जाम देने वाले अप्रॉक्सीमेटली 30 लाख से ऊपर है ना, अप्रॉक्सीमेटली 35 लाख के आसपास स्टूडेंट हैं सीटेट का एग्जाम देने वाले। तो क्या ये चीज पॉसिबल है कि सीटेट के स्टूडेंट का ये पेपर करा पाएंगे इतना जल्दी? क्योंकि 13 को आपको पता है पेपर खत्म हो रहा है जेई मेंस और नीट का, और 13 के बाद बहुत ज्यादा टाइम नहीं मिलता है, 10-12 दिन में ये 30 लाख स्टूडेंट का एग्जाम कैसे कंडक्ट करा पाएंगे, वो भी इंडिया लेवल के पूरे ऐसे स्टेट है इंडिया में जहां से हर एक स्टेट से किसी ना किसी स्टूडेंट ने फॉर्म भरा होगा, ठीक है। तो ऐसे किसी भी अफवाह की तरफ आप ध्यान ना दीजिए। ये देखिए ऑफिशियल है, सीबीएसई हेडक्वार्टर की तरफ से ये ट्वीट किया गया है, वो चीज मैं आपको बता रहा हूं। तो इस तरीके से आप कभी भी हमेशा ऑफिशियल की तरफ ही ध्यान रखिएगा। मैंने आपसे बार बार कहा है ctet dot N I C dot in की वेबसाइट पर आप हमेशा विजिट करते रहिए, ठीक है। तो ये जितनी इंफॉर्मेशन मुझे एग्जैक्ट एग्जैक्ट पता थी मैंने आप सभी लोगों को बता दी। आई होप कि आपको इंफॉर्मेटिव लगी होगी। तो अगर आप सीटेट की तैयारी कर रहे हैं तो एक बार मेरे प्लेलिस्ट में आप लोग विजिट कर लीजिएगा, वहां मैंने ईवीएस, सीडीपी, हिंदी, पेडागॉजी के बहुत से ऐसे सीरीज करा रखे हैं, वहां से भी आप पढ़ सकते हैं। तो thank you so much watching this video, और वीडियो पसंद आई है तो प्लीज सब्सक्राइब बटन पे प्रेस करते हुए जरूर जाइएगा। Thank you so much watching this video. Keep smiling, stay home, stay safe.